सरकार आती है, एक सरकार कहती है कि हम इनका काम करेंगे और दूसरा सरकार ये कहती है कि हम जब हमारी सरकार लाओगे हम आपका काम करेंगे। तो हमें पॉलिटिकली विक्टिम बन चुके हैं। जो डेली वेजेस कैजुअल लेबर्स है, ये डिपार्टमेंट्स की बैकबोन है।
मैं ऑल डिपार्टमेंट की बात करूंगा, कैजुअल लेबर किसी भी डिपार्टमेंट का हो। उसके साथ ही वही दौर हमारे साथ चला कि इस दौर में मजदूरी भी ली जाए और खाना भी नहीं दिया गया।
है खास करके। और PDD का जहाँ भी कोई बंदा काम करता है तो कैजुअल लेबर ही करता है। परमानेंट जो है वो बंदा कभी नज़र आपको नहीं आएगा।
हर जगह हमें काम करना पड़ता है, लेकिन salary जो सुनोगे ना आप आप भी शॉक ही रह जाओगे। हमारी हज़ार रुपये salary है, लेकिन हज़ार के में वो भी मतलब एक साल से कोई नहीं है।
स्वागत है आपका JK News Today में। आज हम आपको उनसे मिलाने चाह रहे हैं जो रोज़ आपको बिजली और पानी तो पहुंचाते ही हैं, साथ ही जंगलात, पढ़ाई, साफ़ सफाई, पार्क व अन्य सुविधाओं में देखरेख का काम करते हैं। लेकिन सालों साल से इनका खुद का भविष्य अंधकार में लटका हुआ है। जी हाँ, वो इसलिए क्योंकि इनको जो तनख्वाह मात्र दो सौ कुछ रुपए रोज़ाना मिलती है। महीने का तकरीबन ये सात हज़ार के करीब ही इनको तनख्वाह मिलती है और वो भी हर महीने नहीं मिल पा रही। कई महीनों से इनकी तनख्वाह पेंडिंग चल रही है। विभिन्न विभागों में काम करने वाले Daily Wagers हैं। आइए बात करते हैं Daily Wagers से और जानते हैं इनकी परेशानी के बारे में। सबसे पहले हमारे साथ मौजूद हैं इन सबके नेता Tanveer Hussain, all casual labour united front के जो लीडर हैं तनवीर हुसैन, उनसे हम बात करेंगे और हमें बताएंगे इनके क्या क्या मसले हैं। वो मसले हम आप।
Thank you Inderjeet. सबसे पहले मैं JK News Today का thanks करता हूँ कि आज आपने एक इंपॉर्टेंट इशूज़ के लिए आप तमाम प्रेसिडेंट को बोलने का मौका मिला। अ, मैं आपको बताना चाहूँ कि jammu Kashmir casual labour united front जो है एक ऐसी आवाज़ है, एक ऐसा बैनर है जो jammu कश्मीर के इकसठ हज़ार जो आर्जी जो टेम्प्रेरी लोग हैं उनकी आवाज़ बनी और उनकी आवाज़ न कि jammu बल्कि यहाँ से लेकर दिल्ली तक भी संघर्ष को हम लेके गए। और काफ़ी टाइम से हम सफ़र कर रहे हैं डिपार्टमेंट्स में, चाहे वो PHE है, वो एग्रीकल्चर है, Floriculture है, PDD है, fisheries है, या जितने भी डिपार्टमेंट्स हैं। हमने एक ज़िंदगी के एक लम्हा, जिसे हम एक वक्त कहेंगे जवानी का, बीस पच्चीस साल कीमती अपने जो जवानी की हमने डिपार्टमेंट के अंदर दिए हैं। और लास्ट पे क्या होता है कि जब कोई सरकार आती है, एक सरकार कहती है कि हम इनका काम करेंगे और दूसरा सरकार ये कहती है कि हम जब हमारी सरकार लाओगे हम आपका काम करेंगे। तो हमें पॉलिटिकली विक्टिम बन चुके हैं और ये करते करते जो है अब थक चुके हैं। कुछ साथी हमारे तो रिटायरमेंट हो चुके हैं, कुछ रिटायर की कतार पर पहुंच चुके हैं। लेकिन हमारा जो ये आपके चैनल के ज़रिए से हमारी माननीय जो एलजी साहब से उनसे ये रिक्वेस्ट है, उनसे हमारे आवाज़ पहुंचती है कि अब इस मुद्दे को वन टाइम सेटल किया जाए, क्योंकि ये वो लोग हैं जिन्हें डिपार्टमेंट की बैकबोन कहा जाता है। और ये हमने नहीं कहते, ये यहाँ के एच ओ डीज़ जितने भी डिपार्टमेंट्स के यहाँ के हैं, ये उनका कहना है कि जो डेली वेजेस कैजुअल लेबर्स है ये डिपार्टमेंट्स की बैकबोन है। तो बैकबोन के साथ अगर आप ये हाल करोगे, उनको समय पे salary नहीं दोगे, उनके लिए आप कोई पॉलिसी आपके पास नहीं होगी, तो ये बैकबोन कब तक खड़ी रह सकती है?
को बढ़ी थी।
तो क्योंकि बाकी जो यूटीज़ है वहाँ पे मिनिमम वेजेस ऑलरेडी जो है वो लागू है।
ज़रूरत है
तो हमने सोचा था जब यहाँ पे थ्री सेवेंटी थर्टी फाइव हटाया गया, यहाँ पे भी जो है मिनिमम वेज एक्ट को जो लागू किया जाएगा और लगभग एक सफिशिएंट अमाउंट जिससे हम अपनी फैमिली का गुजर बसर कर सकें वो अमाउंट हमें दिया जाए, वो भी हमारे पास कुछ नहीं है। हमारी पैंसठ पैंसठ महीने की पेंडिंग salary है, वो अभी salary हमें दी नहीं जाए।
employees है।
sro फाइव ट्वेंटी में ना आपको टी ए डी ए है, ना आप में उसमें कोई अलाउंसेज, मेडिकल अलाउंसेज है, ना ही कोई उसमें आपकी पेंशन का कोई प्रावधान है और ना ही कोई उसमें आपकी सर्विस बुक का कोई रिकॉर्ड है।
उसके अलावा
तो जस्ट लाइक एक धोखा जो हमारे साथ हुआ है।
कि एक ज़माना गुलामी का था अंग्रेज़ों के समय का, जिस समय मज़दूरों से काम तो लिया जाता था लेकिन उन्हें बाद में खाना दिया जाता था। लेकिन जो जो पिछला दौर हमारे साथ बीता है, मैं ऑल डिपार्टमेंट की बात करूंगा, कैजुअल लेबर किसी भी डिपार्टमेंट का हो, उसके साथ ही वही दौर हमारे साथ चला कि इस दौर में मजदूरी भी ली जाए और खाना भी नहीं दिया गया।
पंद्रह साल से
अलग अलग दौर में जो बीस बीस बाईस बाईस सालों से सर्विस देते आ रहे हैं एज ए कैजुअल लेबर्स, उन सभी के लिए रेगुलाइजेशन पॉलिसी हो। एडमिनिस्ट्रेशन को ये अपील करता हूँ और मैसेज पहुँचा देना चाहता हूँ कि कहीं जो है इस जन सैलाब को हल्के में ना आंका जाए।
जा रहा है।
तो मैं दावे से कहता हूं कि इकसठ हज़ार के अंदर ही जो दायरा है जो वर्कर्स का है, अलग अलग डिपार्टमेंट्स का, PHE की बात करें तो तेईस हज़ार सात सौ ग्यारह jammu प्रोविंस का था, दस हज़ार के करीब जो है कश्मीर प्रोविंस का था।
माध्यम से मैं अब जो
हर एक डिपार्टमेंट्स के जितने भी एच ओ डी हैं उनसे भी अपील करता हूँ, एडमिनिस्ट्रेशन से, माननीय एल जी साहब से और ख़ास तौर पर माननीय प्रधानमंत्री जी से अपील करता हूँ कि jammu कश्मीर का अगर सबसे बड़ा कोई इशू है तो वो जो casual labours need based workers का है, इन्हें जल्द से जल्द रेगुलाइज़ किया जाए हमें, और हम भी अपने बच्चों को एक अच्छी ज़िंदगी दे पाएँ। जय हिंद, जय भारत।
धन्यवाद आपका।
ज़रिए से सबसे पहले जो हमारे ख़ास करके PDD के कैजुअल लेबर भाई हैं, हमारी एक फ़िगर जो थी वो छत्तीस सौ छहत्तर की फ़िगर थी टोटल। उसमें से जब हमारा यहाँ पे जे P D C L corporation बनी, कॉरपोरेशन में कुछ लोगों को जो है salary दी जाए, अभी भी चल रही है उनकी, जो वेजेस है उनकी सतारह सौ पचास तो टोटली है वेजेस उनकी, वो मिल रही है। पर उसमें से कुछ हमारे डिपार्टमेंट के जो चीफ इंजीनियर साहब थे उन्होंने कुछ फिगर यहीं पे छोड़ दी, कुछ की भेज दी फाइनेंस के पास। उसमें से नौ सौ उनहत्तर लोग ऐसे हैं जिनके हाथ बाजू सब कुछ कट गया है, लाइनों के ऊपर काम कर रहे हैं, दिन रात काम कर रहे हैं, उनको अभी तक वेजेस भी नहीं मिली है, ना ही तो बायोमेट्रिक उनकी हुई है, एन आई सी पोर्टल पे नहीं होती है खास करके। और PDD का जहाँ भी कोई बंदा काम करता है तो कैजुअल लेबर ही करता है, परमानेंट जो है वो बंदा कभी नज़र आपको नहीं आएगा।
पाँप होते हैं। जी यार।
हमारे साथ इन लोगों ने धोखा किया, अब इनके साथ ऊपर वाला खुद धोखा कर रहा है। अब प्राइवेट होगा, सबसे बड़ा नुकसान उन लोगों को है जो लोग हमें लोगों को इस्तेमाल करते थे और हमारा जो हक है उन्होंने खाया है। तो अब तो ये उनको भी लगा है कि वाकई जो कैजुअल लेबर लोग थे, ये वाकई जो अपनी आवाज़ को उठाने की कोशिश करते थे, ये सच है। आज आज कॉरपोरेशन बनी, कॉरपोरेशन के बाद प्राइवेट हो जाएगा, वो लोग भी जाएंगे, हम लोग भी जाएंगे। हम तो ऐसे भी नहीं है कि करते हैं कि जिन लोगों की बाजू कट गई हैं उनके जो घर के दूसरे कोई उनके छोटे ब्रदर हैं या बड़े कोई भी है, चलो उनको तो दे दो, ठीक है, उनकी जगह उनको सेलेक्ट करो, क्योंकि एक बाजू वाला बेचारा कहाँ पोल पे चढ़ सकेगा, ठीक है, उनका पता लेने तक नहीं जाता है, कोई नहीं जाता, डिपार्टमेंट का कोई भी अफसर है उसी टाइम तक प्यार मोहब्बत है हमारे साथ जब हम काम करते हैं।
तो हमारे हमारा डिपार्टमेंट जो है fisheries डिपार्टमेंट बहुत ही अहम डिपार्टमेंट है जे के के अंदर। तो इसके जो हमारे साथी हैं जो कैजुअल लेबर्स काम कर रहे हैं पिछले पंद्रह पंद्रह बीस बीस सालों से सफ़र कर रहे हैं, क्योंकि पिछले बीस सालों से हमें जो है गवर्नमेंट घुमा रही है। तो हमारे जो मसले हैं जूँ के तूँ हैं, कोई हल जो उनका नहीं हुआ है, न कोई रेगुलराइजेशन पॉलिसी वाज़ेह हुई है गवर्नमेंट की जानिब से। और सबसे बड़ी सम, समस्या जो हमारी है वो ये है कि हम लोग जो हैं वेजेस के लिए सफ़र कर रहे हैं और काम जो है हमसे चौबीस घंटे लिया जा रहा है। फार्म्स के अंदर, फ़िश फार्म्स के अंदर, नदी नालों के अंदर काम ले रहे हैं। अच्छा, यानी वो काम जो कैजुअल लेबर जो है और लोग समझते हैं हमसे कराए जाते हैं, हम करते हैं क्योंकि हमारा जॉब है, हमारी ड्यूटी लगी है, तो हम करते हैं वो काम। लेकिन जब हम हक मांग अपना हक मांगते हैं तो हक देने के लिए जो है गवर्नमेंट तैयार नहीं है। जितने भी हमारे कैजुअल लेबर्स काम कर रहे हैं तो सारे तो सबों के लिए जो है बजट का प्रोविज़न रखा जाए, सबको जो है वेजेस जो है दिए जाएं और वक्त पे दिए जाएं।
सर, हमारा मसला जो है वो पेचीदा है। Hospital development fund HDF sir, हमें लगाया गया था कि हॉस्पिटल की ज़रूरतें पूरी करने के लिए, जहां परमानेंट स्टाफ काम नहीं कर रहा था वहां हमें कंट्रैक्चुअल नीड बेसिस के लिए लगाया गया। सर, दरअसल बात यह है कि हॉस्पिटल डेवलपमेंट फंड में जो हमें पे मिली तो वो मिली हमें हॉस्पिटल डेवलपमेंट फंड्स की जो पर्चियाँ आती हैं पर्चियों से। यहाँ तक कि हम मतलब जे एंड के में जितने भी हॉस्पिटल हैं, मतलब हर डिपार्टमेंट में आपको एचडीएफ का मुलाजिम मिलेगा, चाहे वो लैब टेक्नीशियन हो, ऑपरेशन थिएटर टेक्नीशियन हो, एक्सरे टेक्नीशियन हो, इम्यूनाइजेशन में हो, वहाँ हर आपको कैजुअल लेबर के हिसाब से हर लड़का मिलेगा। Safai karamchari हैं, एम्बुलेंस ड्राइवर्स हैं, लेकिन आज तक इस गवर्नमेंट से हम यही कहते हैं कि हमें जो इन्होंने पे रखी थी वो सिर्फ मतलब पर्चियों पे। अब आज के महामारी दौर आ गया, कोरोना वायरस आ गया, पेशेंट आते नहीं हॉस्पिटल, ओपीडीज़ लगती नहीं, सारी ओपीडीज़ बंद पड़ी हुई है। तो हमारा जो पेचीदा मसला है, मतलब एक दो साल हो गए कोई पे नहीं है, किसी मुलाजिम को पे नहीं है, हर जगह हमारे काम करना पड़ता है। लेकिन salary जो सुनोगे ना आप, आप भी शॉक ही रह जाओगे। हमारी हज़ार रुपये salary है, लेकिन हज़ार के में वो भी मतलब एक साल से कोई नहीं है। मतलब 2018 के बाद तो हमें पे देखी नहीं, क्योंकि पेशेंट ही नहीं है। पेशेंट आते हैं बीस, अगर बीस दाए दो सौ, दो सौ रुपये की मतलब दिन का होता, तो जहाँ अठारह बीस बंदे काम कर रहे हैं उस दो सौ के हिसाब कौन कहाँ पहुँचेगा। तो आज के टाइम में मैं चाहता हूँ कि ये हमें फाइनेंस डिपार्टमेंट में ले ले, फाइनेंस से हमें जितने भी हॉस्पिटल में एचडीएफ के मुलाजिम लगे हैं, ड्राइवर है, एम्बुलेंस डे नाइट काम करते हैं। सर, कुछ ड्राइवरों ने तो ज़मीनें बेच दी हैं अपनी गाड़ियों के लिए, मतलब पैसा ही नहीं है पीछे से, तनख्वाह ही नहीं है सर, बस यही।
फैमिली को कैसे पालें, अपने बच्चों को कैसे पालें। हमारे डिपार्टमेंट में कम से साढ़े तीन सौ लड़के हैं, ज़्यादा भी नहीं है। तो अब हमारी यही रिक्वेस्ट है गवर्नमेंट से, एलजी साहब से कि हमें जल्दी से जल्दी हमारी रेगुलराइजेशन पॉलिसी लागू की जाए।
लेकिन सफाई कर्मचारियों को तब वहाँ पे कोरोना योद्धा या किसी तरीके का योद्धा बना करके सामने उसको पेश कर दिया जाता है। लेकिन उन सफाई कर्मचारियों को सिर्फ और सिर्फ इस्तेमाल किया जाता है। जिस तरीके से आ, पिछले डेढ़ साल से यूटी बने हो चुका है, लेकिन आज तक हमारे employees को जो है वो यूटी के मिनिमम वेजेस नहीं दिए गए हैं। जैसे माननीय प्रधानमंत्री जी ने एक आह्वान किया था कि बेटी बचाओ और बेटी पढ़ाओ। अभी छः हज़ार में बेटी बचाना भी बड़ा मुश्किल की बात है। बेटी बचा तो लेंगे किसी ना किसी तरीके से, अब बेटी को पढ़ाना वो उससे ज़्यादा मुश्किल है, क्योंकि इस छः हज़ार में आज ना तो बेटी को पढ़ा पाएंगे, ना हम बेटी की शादी कर पाएंगे, क्योंकि आज हमारे किस कुछ employees ऐसे हैं जिनको पीछे 25-25 साल हो चुके हैं काम करते हुए। आज 6000 में उनके बच्चे जो हैं आज शादी की कगार पे पहुंच चुके हैं, लेकिन उन उनके बच्चों की जब शादी करने का जब टाइम आ चुका है तो उनके पास ये नहीं है, आज वो मांगने की कगार पे आ गए हैं कि हमें कोई ना कोई हमें सपोर्ट करे ताकि हमारे बच्चों का जो है वो शादी का जो सिस्टम है वो चल पाए।
ये थे हमारे साथ विभिन्न विभागों के Daily Wagers, जिनको आज भी उम्मीद है कि वो रेगुलराइज होंगे। कैमरामैन भुजिंदर खजूरिया साथ मैं Inderjeet Singh, JK News Today, jammu.